So guys finally welcome back to another video. जैसे कि आप लोगों को पता है कि हमारी सीरीज कंटिन्यू है और आज की ये जो वीडियो है ये 52 वीडियो है, ठीक है। हम लोग 51 वीडियो जो है वो ऑलरेडी देख चुके हैं। आज की इस वीडियो में हम लोग क्या करने वाले हैं, इस वीडियो के अंदर हम लोग कंप्लीट मॉडर्न वेबसाइट्स की तरह जो login logout फंक्शनैलिटी होती है बेसिकली हम लोग वो परफॉर्म करने वाले हैं और हम लोग जो है वो टोकन को एक्सपायर भी करेंगे साथ में, ठीक है। जब भी यूज़र दो दिन तक अगर लॉगिन नहीं करता या वेबसाइट्स पर नहीं आता तो हम लोग जो है उसको ऑटोमेटिकली Logout करवा देंगे, हम लोग उसका टोकन जो है उसको क्लियर कर देंगे और एक्सपायर भी कर देंगे, ठीक है। तो ये काम जो है वो आज हम लोग करने वाले हैं और कंप्लीट जैसे बाय डिफॉल्ट लॉगिन और जो Logout है बेसिकली साइन अप है वो शो हो रहा होता है बटन, और जब भी यूज़र लॉगिन हो जाता है तो सिर्फ Logout का बटन होता है, और जब Logout कर लेता है तो दोबारा से साइन अप लॉगिन शो होता है। तो कंप्लीट मॉडर्न वेबसाइट्स की तरह आप लोग को पता चलेगा अगर आप लोग पहली दफ़ा ये काम कर रहे हैं कि किस तरह से ये काम होता है। तो बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। मैंने react ऐप जो है वो ऑलरेडी ओपन करके रखी है ताकि आप लोगों का भी टाइम वेस्ट ना हो। मैंने सर्वर भी रन कर लिया, साथ में मेरा मोंगोडीबी का जो सर्वर है वो भी रन हुआ हुआ है, और यहाँ पे जो मेरी react ऐप है वो भी चल रही है, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, मुझे सबसे पहले आना है यहाँ पर, आप लोग देखना, मैं आऊँगा यहाँ पर कंपोनेंट्स के अंदर, इनफैक्ट मैं आऊँगा लॉगिन कंपोनेंट में, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली मुझे मिल जाएगा लॉगिन, तो मैं उसके अंदर चला जाऊँगा about all products all single blog card section. तो यहाँ पर ये रहा लॉगिन कंपोनेंट, ठीक है। Login component dot JS में मैं जाऊँगा। अच्छा, पिछली वीडियो में मैंने क्या किया था मैं आपको करके दिखाता हूँ। पहले मैं यहाँ पर आता हूँ और एक यूज़र क्रिएट करता हूँ। बेसिकली मैं यहाँ पर कंसोल में आता हूँ और यहाँ पर मैं रिफ्रेश करता हूँ ज़रा। एट यूज़र है मेरे पास अभी। मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पर आता हूँ और आपको करके दिखाता हूँ। ये जो एट यूज़र है ना, मैं इसी को लॉगिन करवाता हूँ, ठीक है। इसका पासवर्ड है एट यूज़र वन टू थ्री। तो यहाँ पर मैंने सिंपली इस तरीके से किया, मैंने यहाँ पर लिखा एट यूज़र वन टू थ्री। मैं जैसे ही साइन इन कराऊंगा, लेकिन अभी मैं जाता हूँ एप्लीकेशन में और मैं जाता हूँ लोकल स्टोरेज में। तो अभी देखो बाय डिफॉल्ट फॉल्स आ रहा है, मैं इसको भी अभी टैगल करूंगा। मैं जैसे ही साइन इन करता हूँ तो देखो टोकन जनरेट हुआ और साथ में आ गया क्या, is logged in is equal to false. इस चीज़ को पहले टैगल करना है, ये हमने जो है वो सही नहीं किया था। मुझे क्या करना है, मुझे जो ये है इसको अभी के लिए मुझे यहाँ पर कर देना है ट्रू, ठीक है। और यहाँ पर आप लोग देखो set is logged in is equal to true मैंने किया, इसको मैं यहाँ से हटा दूंगा और इसकी भी मुझे अभी नीड नहीं है, ठीक है। बस मैं अभी चाहता हूँ कि जैसे ही कोई भी यूजर लॉगिन करे तो लोकल स्टोरेज में सेट हो जाए is logged in is equal to true, क्योंकि वो लॉगिन हो चुका है ना। तो मैं क्या करूंगा, सिंपल एक बार मैं दोबारा से आपको लॉगिन करके दिखाता हूँ। मैं एक बार रिफ्रेश कर लेता हूँ इस चीज़ को।
मैंने यहाँ से रिफ्रेश कर लिया, मैं दोबारा से जो है वो 8 यूज़र को लॉगिन करवाता हूँ। सिंपल लिखता हूँ 8 यूज़र 1 2 3। मैं जैसे ही साइन इन कराऊंगा तो यहाँ पर देखो is logged in is equal to true और टोकन हमारे पास आ गया ये, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, मेरी बात आप लोग सुनो पहले। मुझे यहाँ पर चाहिए अभी के लिए एक बटन, ठीक है, मुझे चाहिए Logout का बटन, और बाद में हम हाइड और शो करवा लेंगे, बट अभी मुझे जस्ट चाहिए बटन। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मैं आ जाऊँगा सिंपल, यहाँ पर आप लोग देखो साइन इन, और यहाँ पर बेसिकली मुझे नैव बार में जाना पड़ेगा क्योंकि नैव बार के अंदर हम लोगों ने बटन्स बनाए हुए। तो ये जो नैव बार है मैं इसमें आऊँगा और यहाँ पर मैं इसी के नीचे, ठीक है, मैं इसी के साथ बनाऊंगा एक Logout का बटन, ठीक है। और यहाँ पर अभी के लिए मैं कुछ नहीं रख रहा, सिंपल मैं इसको हैश पास कर रहा हूँ और यहाँ पर मैं रख रहा हूँ Logout, ठीक है, Logout. देखना भी यहाँ पर मेरे पास एक बटन आ जाएगा Logout का। अब मैं चाहता हूँ कि जैसे ही कोई भी यूजर इसके ऊपर क्लिक करे तो मुझे सबसे पहले एक क्लिक हैंडलर लगाना है। तो यहाँ पर सिंपल मैं क्या करूंगा, सिंपल लिखूंगा ऑन क्लिक और लिखूंगा Logout, logout यूजर, ठीक है। मैंने लिखा Logout यूजर, इसको मैं यहाँ से कॉपी कर लूंगा और इस फंक्शन को मैं डिफाइन कर लेता हूँ। यहाँ पर मैं सिंपल लिखता हूँ const logout user is equal to एक एरो फंक्शन। अभी के लिए मैं जस्ट अलर्ट करवाता हूँ, चेक कर रहा हूँ कि यूजर Logout हो रहा है या नहीं, ठीक है। मैं जस्ट मैं ये चेक कर रहा हूँ कि जो मेरा फंक्शन है वो वर्क कर रहा है या नहीं। तो यहाँ पर सिंपल मैं Logout के ऊपर क्लिक करता हूँ तो देखो Logout यूजर, और यहाँ पर मेरे, मेरे पास इस तरीके से जो है वो डिस्प्ले हो रहा है, ठीक है। इसका मतलब कि हमारा जो Logout फंक्शन है वो परफेक्टली वर्किंग में है, ठीक है। अब मुझे सिंपल क्या करना है, Logout के क्लिक के ऊपर मुझे window dot window dot local storage dot clear, ठीक है, मुझे सिंपल जो मेरी लोकल स्टोरेज में जो भी डेटा है उसको क्लियर कर देना है। तो इसका मतलब कि हमारा टोकन भी जो है वो क्लियर हो जाएगा। इसके साथ साथ हमारा जो भी इस लॉग्ड इन की की है जो कि अभी ट्रू हो रखी है लॉगिन के टाइम पे, वो भी क्लियर हो जाएगी, ठीक है। तो मुझे अब चेक करना है जस्ट। अभी देखो यहाँ पर मैं जैसे ही Logout के ऊपर क्लिक करूंगा, Logout मैंने किया तो देखो वो जो है वो यहाँ से रिमूव हो गई। इसका मतलब हमारा अभी इतना काम हो गया कि यूजर जो है वो Logout हो गया, ठीक है। टोकन को भी एक्सपायर करेंगे, बट अब मुझे क्या करना है, इतना ही काम था। अब मुझे ये काम करना है कि अब देखो यहाँ पर अगर मैं आता हूँ, ठीक है, यहाँ पर मैं आता हूँ react ऐप के ऊपर, react sorry local host local host 3000 के ऊपर, और यहाँ पर मैं आता हूँ लॉगिन के ऊपर, ठीक है। मैं इंस्पेक्ट करता हूँ ठीक है, और यहाँ पर मैं आ जाता हूँ एप्लीकेशन के अंदर। तो अभी देखो यहाँ पर जो है वो कुछ भी नहीं है, सही है। अगर मैं यहाँ पर लॉगिन करता, ठीक है, अगर मैं यहाँ पर लॉगिन करता और यहाँ पर आता तो यहाँ पर भी वो चीज़ हमें देखने को मिलनी थी, यानी टोकन और is logged in is equal to true, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, अब मुझे लगानी पड़ेगी कंडीशन। मैं पहले लोकल स्टोरेज से क्या करूँगा कि मैं टोकन को मंगवाऊंगा, बेसिकली की को मंगवाऊंगा, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। मैं आऊँगा सिंपल ऐप डॉट जे एस की फाइल में। जैसे मैं ऐप डॉट जे एस की फाइल में आऊँगा और यहाँ पर आप लोग देखना कि मैं क्या करूँगा, सिंपल में लिखूंगा कॉन्स्ट कॉन्स्ट और यहाँ पर is logged in is logged in is equal to, और यहाँ पर मैं सिंपल क्या करूँगा, सिंपल लिखूंगा विंडो डॉट लोकल स्टोरेज। अब मैं क्या करूँगा, अब मैं गेट करूँगा ना कि सेट करूँगा, ठीक है। मैं सिंपल क्या करूँगा, window dot local local storage dot get item, ठीक है। गेट क्या करूँगा, वो जो हमारी की थी, अब की मैं बेसिकली यहीं से कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से मैंने कॉपी कर ली और यहाँ पर मैं पेस्ट कर देता हूँ। मैंने क्या किया, मैंने की मंगवा ली। अब यहाँ पर देखना क्या होगा, मैं चाहता हूँ कि मेरी वेबसाइट के ऊपर जो भी यूज़र आए, अगर वो लॉगिन नहीं है, अगर वो लॉगिन नहीं है तो क्या हो, मैं अभी आप लोग को दिखाना चाह रहा हूँ। अगर बाद में आप लोग हटाना चाहते हैं इस चीज़ को हटा सकते हैं। मैं अभी के लिए अपनी वेबसाइट में ये कंडीशन रख रहा हूँ कि जो भी यूज़र मेरी वेबसाइट के ऊपर आता है, अगर वो लॉगिन नहीं है तो बाय डिफ़ॉल्ट जो पहली दफ़ा आएगा वो तो ऑब्वियसली लॉगिन नहीं होगा, तो उसको कौन सी स्क्रीन दिखानी है, उसको लॉगिन वाली स्क्रीन दिखानी है, ठीक है। अगर लॉगिन है, ठीक है, अगर लॉगिन है तो उसको कौन सी स्क्रीन दिखानी है, उसको आपने जो है वो यहाँ पर होम स्क्रीन दिखानी है, ठीक है। तो ये हम लोग काम करते हैं। मैं सिंपल क्या करता हूँ, यहाँ पर इस तरीके से करूँगा और यहाँ पर मैं सिंपल लिखूंगा इज लॉग्ड इन, अगर equals to equals to true है, ठीक है। मैंने सिंपल लिख दिया, अगर ये मतलब यूजर लॉगिन है, ठीक है, मतलब यूजर इसका लॉगिन है, तो आप सिंपल क्या करो, यहाँ पर जो है आप लॉगिन स्क्रीन दिखाओ, ठीक है, लॉगिन स्क्रीन दिखाओ, वरना आप क्या करो, वरना आप होम स्क्रीन दिखाओ, ठीक है। मैंने सिंपल ये इस तरीके से बोल दिया, यहाँ पर क्या एरर आ रहा है, मैंने सिंपल लिखा इज लॉग्ड इन अगर इक्वल्स टू ट्रू है तो आई थिंक ये मुझे करली ब्रैकेट नहीं लगेंगी क्योंकि ऑलरेडी करली ब्रैकेट यहाँ पर डाली हुई है, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके से आ जाएगा। मैंने सिंपल क्या बोला है, अगर यूजर लॉगिन है इसका मतलब की ट्रू है, तो मैंने चेक करवा लिया, अगर की ट्रू है, सही है, तो सॉरी मैंने उल्टी कंडीशन लगा दी, यहाँ पर आ जाएगा होम। अगर यूजर लॉगिन है तो उसको होम स्क्रीन दिखा दो, वरना उसको लॉगिन स्क्रीन दिखाओ, ठीक है। तो अब देखना क्या होगा, मैं यहाँ पर आता हूँ और अभी के लिए मैंने इस तरीके से सेट कर दिया और यहाँ पर देखो मेरे पास जो है यहाँ पर अभी यूज़र लॉगिन नहीं है, ठीक है, यूज़र लॉगिन नहीं है क्योंकि सब कुछ क्लियर है। तो यहाँ पर अगर मैं दोबारा से आऊँ react ऐप के ऊपर, बेसिकली मैं इसको बंद कर देता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पर आता हूँ लोकल होस्ट 3000 पर, तो बाय डिफ़ॉल्ट देखो ये मुझे क्या दिखा रहा है, ये मुझे लॉगिन दिखा रहा है। क्यों? क्योंकि यूज़र अभी लॉगिन नहीं है, ठीक है। तो आई होप अब आप लोग को समझ में आया किस तरीके से वर्क कर रहा है। अब मैं क्या करता हूँ, ज़रा लॉगिन कर लेता हूँ। मैं यहाँ पर आता हूँ और यहाँ पर मैं 8 यूज़र को लॉगिन करवाता हूँ, eight user at the rate Gmail dot com, और यहाँ पर सिंपल लिखता हूँ 8 यूज़र 123, और यहाँ पर जैसे ही मैं साइन इन करवाता हूँ तो मेरा यूज़र जो है वो अभी क्या है, वो अभी लॉगिन है। अब मैं चला जाता हूँ एक न्यू टैब के अंदर, और अब मुझे कौन सी स्क्रीन दिखनी चाहिए, क्योंकि मेरा यूज़र लॉगिन है तो मुझे होम स्क्रीन नज़र आनी चाहिए। तो जैसे ही मैं आऊँगा तो इसने क्या किया कि इसने जो है वो यहाँ पर हमें दिखा दी कौन सी स्क्रीन, बेसिकली इसने हमें लॉगिन स्क्रीन दिखाई है। क्यों, मैं देख लेता हूँ यार यहाँ पर। तो गाइज यहाँ पर जो है वो मिस्टेक सिर्फ इतनी सी हो रही थी कि हम लोगों ने क्या किया है कि हम लोग यहाँ पर चेक करवा रहे हैं ट्रू है, तो और डेटा जो स्टोर हो रहा है वो स्ट्रिंग की फॉर्म में, तो हमें स्ट्रिंग की फॉर्म में ही मिलेगा ना, तो हमें यहाँ पर स्ट्रिंग ही चेक करवाना पड़ेगा। तो अब मैं क्या करता हूँ, दोबारा से लॉगिन करवाता हूँ। मैं एक बार रिफ्रेश कर लेता हूँ यहाँ से। तो यहाँ पर मैं बेसिकली इसको क्लियर कर देता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पर सिंपल एक यूज़र क्रिएट करता हूँ, सॉरी एक जो है वो यूज़र को लॉगिन करवा रहा हूँ gmail dot com, और यहाँ पर मैं सिंपल लिख लेता हूँ eight user one two three sign in, और यहाँ पर देखो is logged in is equal to this, ठीक है। अभी मैं कौन सी react ऐप पे हूँ, और यहाँ पर भी देखो ये यहाँ पर भी आ गया। मैं अब आता हूँ react ऐप के ऊपर दोबारा से, तो मुझे देखना होम पेज देखने को मिलेगा, सही है। तो यहाँ पर आप लोगों को पता चल गया होगा अब कि ये किस तरीके से वर्क कर रहा है। अब मुझे क्या करना है इसके साथ साथ, अब देखो अब मैं logout यूज़र पे क्लिक करता हूँ, logout मैंने किया, और मैं क्या चाहता हूँ जैसे ही logout पे क्लिक हो तो दोबारा से ये नेविगेट हो जाए कौन से पेज पर, लॉगिन के पेज पर, ठीक है। तो यहाँ पर देखो लॉगिन का रूट बना होगा, ये रहा लॉगिन का रूट, मैं इसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, और जैसी विंडो डॉट लोकल स्टोरेज ये जो क्लियर हो जाती है तो आप सिंपल क्या कर दो, यहाँ पर एक नेविगेट का हुक बना दो, const navigate is equal to use navigate, ठीक है, is equal to use navigate, और यहाँ पर मैंने नेविगेट कर दिया कहाँ पर, इसको लॉगिन पर, ठीक है, नेविगेट और यहाँ पर लॉगिन, सही है। अब क्या होगा कि जैसे यूज़र क्लियर करेगा लोकल स्टोरेज से डेटा को, मैं एक बार कंप्लीट दिखा देता हूँ आपको, मैं दोबारा से लॉगिन करवा लेता हूँ, सॉरी यहाँ पर मैं सिंपल लिख लेता हूँ eight user at the rate Gmail dot com, ठीक है, इसके साथ साथ एट यूज़र वन टू थ्री, ठीक है।
मैं साइन इन करवाता हूँ, लॉगिन सक्सेसफुली, और जैसे ही मैं Logout करवाऊंगा अब पता है क्या क्या होगा, ये एक तो रीडायरेक्ट हो जाएगा लॉगिन पर, और यहाँ पर क्या होगा कि ये भी यहाँ से क्लियर हो जाएगी। तो जैसे ही मैंने Logout किया तो ये यहाँ से क्लियर तो हो गई बट नेविगेट नहीं हुआ लॉगिन के ऊपर। तो ये मुझे देखना पड़ेगा। मैंने लिखा सिंपल, मैं क्या करता हूँ, मैं एक काम करता हूँ कि यहाँ पर इस तरीके से नहीं करवाता, मैं सिंपल लिखता हूँ window dot location dot href, href is equals to this, ठीक है। मैंने स्लैश लॉगिन कर दिया। तो इस तरीके से मैंने किया। मैं इसको हटा देता हूँ यहाँ से, इसकी नीड नहीं है मुझे, तो ये मैंने यहाँ से हटा दिया, ठीक है। मैं लॉगिन करवाता हूँ, मैं जीमेल को कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से, यहाँ पे मैंने पेस्ट कर दिया। मैं एक को बंद कर देता हूँ, ठीक है, एक मैंने बंद कर दी। यहाँ पर मैंने क्या किया, सिंपल इसको इस तरीके से किया, eight user one two three sign in, user login successfully. अब मैं जैसे ही Logout के ऊपर क्लिक करता हूँ तो देखो ये रीडायरेक्ट हो जाएगा दोबारा से लॉगिन के ऊपर। तो ये जो है वो इस तरीके से काम करेगा। अच्छा, अब मुझे क्या करना है, अब मुझे जो है वो यहाँ पर मुझे क्या करना है, मुझे जो है सिंपल अब ये जो बटन्स है बाय डिफ़ॉल्ट मुझे कौन से शो करने हैं, बाय डिफ़ॉल्ट मुझे डिस्प्ले करना है यहाँ पर साइन अप और लॉगिन का, ठीक है। अभी समझ लो, यहाँ पर आओ और यहाँ पर देखो, मान लो कि मेरे पास Logout का बटन है ही नहीं, ठीक है, मेरे पास Logout का बटन नहीं है। तो यहाँ पर अब क्या होगा, यहाँ पर आप लोग देखना, देखो मुझे साइन अप और लॉगिन का बटन सिर्फ देखने को मिल रहा है यहाँ पर। अब मैं क्या करूँगा, अब यहाँ पर मैं लोकल स्टोरेज में जो की पड़ी है उससे सेट करवाऊंगा, ठीक है। मैं यहाँ पर सिंपल क्या करूँगा, यहाँ पर बेसिकली मैंने, अच्छा वो मैंने कमेंट कर दिया इसलिए डिस हाईलाइट हो गया ये। तो यहाँ पर बेसिकली अब मैं यहाँ पर जैसे मैंने इस तरीके से किया था, इधर मैंने ऐप डॉट जे एस में जो किया था काम, वही मैं यहाँ से कॉपी करूँगा। मैं यहाँ से पता चल जाएगा मुझे यूज़र लॉगिन है या नहीं, ठीक है। तो मैं इसको यहाँ से डायरेक्टली पेस्ट कर देता हूँ। ये अगर ट्रू है, ठीक है, मैं यहाँ पर क्या करूँगा, सिंपल यहाँ पर आऊँगा और यहाँ पर अगर ये is equal to equal to true है, यानी यूज़र लॉगिन है, अगर यूज़र लॉगिन है तो उसको कौन सा बटन दिखाना है, उसको दिखाना है Logout का बटन, ठीक है ना। तो यहाँ से मैं इसको अनकमेंट कर देता हूँ, सॉरी यहाँ पर इस तरीके से मैनुअली करना पड़ेगा। मैंने इसको अनकमेंट कर दिया। अगर यूज़र लॉगिन है तो Logout का बटन दिखाएगा, अगर यूज़र Logout है तो ये लोग क्या, ये क्या करेगा, ये सिंपल ये वाले बटन दिखाएंगे, सही है। तो ये इस तरीके से काम करेगा। मैं इसको फॉर्मेट कर लेता हूँ थोड़ा सा।
सिंपल मैंने क्या किया है, मैंने लिखा is login in is logged in अगर इक्वल टू ट्रू तो क्या करो, सिंपल जो है logout का बटन दिखाओ अगर लॉगिन है, अगर लॉगिन नहीं है तो साइन अप और लॉगिन का दिखाओ, ठीक है। तो देखो अभी साइन अभी लॉगिन नहीं है तो यहाँ पर क्या आ रहा है, साइन अप और लॉगिन का बटन, ठीक है। मैं एट यूजर को ज़रा लॉगिन कर ले रहा हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पर सिंपल लिखता हूँ eight user at the rate Gmail dot com और यहाँ पर सिंपल आ जाएगा eight user one two three. जैसे ही साइन इन करता हूँ तो देखो साइन इन हो गया, अब logout का बटन आ गया। बट logout का बटन भी मुझे उसी तरह से स्टाइल करना है जिस तरह से मेरा लॉगिन और logout का सॉरी you sorry हाँ साइन अप और लॉगिन का बटन स्टाइल हुआ है। तो मैं जाऊंगा navbar dot C S S की फाइल में और यहाँ पर देखूंगा कि कहाँ पर जो है वो मेरे बटन स्टाइल हुए हैं। बेसिकली ये बटन जो है वो मेरे स्टाइल हुए हैं। तो मैं क्या करता हूँ, सिंपल logout बटन को एक क्लास दे देता हूँ। सिंपल यहाँ पर मैंने सिंपल लिखा, यहाँ पर क्लास नेम, सॉरी यहाँ पर नहीं, यहाँ पर, ठीक है, क्लास नेम logout, ठीक है, logout सिंपल लिखा और यहाँ पर कॉपी किया इस क्लास को और यहाँ पर आकर मैंने इसको पेस्ट कर दिया। इसको मैं कॉपी करता हूँ, यहाँ से मैंने उठाकर यहाँ पर भी पेस्ट कर दिया और कोई भी करता है इस बटन के ऊपर अगर होवर तो वो वाली फंक्शनैलिटी भी डाल दूंगा मैं सिंपल। तो यहाँ पर मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर मैंने पेस्ट किया और जैसी भी जैसी कोई भी यूज़र इसके ऊपर करता है होवर तो आप सिंपल क्या करो, ये वाली फंक्शनैलिटी ऐड कर दो, ठीक है। तो यहाँ पर सिंपल मैंने इस तरीके से कर दिया। अच्छा, अब जो है हमारा logout बटन भी इस तरीके से आ गया। अब कोई भी यूज़र करता है अगर logout, ठीक है, अगर logout करता है तो यहाँ पर ये logout हो गया और ये जो है वो हमारे पास साइन इन पेज पर आ गया, ठीक है। तो हमने जो जैसा उसको बताया था ये अब उस तरीके से परफॉर्म कर रहे हैं हमारी फंक्शनैलिटी को। अब हमें क्या करना है, हमें एक चीज़ करनी है कि हमें अपने अगर फॉर एग्जांपल मान लो कि यूज़र ने लॉगिन किया और वो वेबसाइट से चला गया यूज़ करके, उसने वेबसाइट यूज़ कर ली और वो दोबारा आता है दस दिन के बाद और हम उसको लॉगिन ही रहने दें, ऐसा तो नहीं हो सकता। मैं क्या चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि हमारा जो यूज़र है अगर वो आता है कितने दिन के बाद, दो दिन के बाद, अगर वो दो दिन के बाद हमारी वेबसाइट के ऊपर आता है तो हमें उसके टोकन को एक्सपायर करना पड़ेगा, ठीक है। तो हम एक्सपायर कर देंगे। तो यहाँ पर सिंपल मुझे क्या करना है, एक चीज़ लिखनी है सिर्फ सर्वर में आकर, और यहाँ पर मैं आऊँगा राउट्स के अंदर, राउट्स के अंदर और यहाँ पर राउट डॉट जे एस में, ठीक है। और यहाँ पर जहाँ पर मैंने jwt generate करवाया था, बेसिकली कहाँ पर करवाया था मैंने, सीक्रेट की जहाँ पर मैंने लिखी थी, तो यहाँ पर बेसिकली यहाँ पर मैं देख लेता हूँ, ये रहा, ठीक है। यहाँ पर जो है हम लोग सीक्रेट की डाल लेते हैं। इसके साथ साथ मुझे क्या करना है, मुझे सिंपल लिखना है एक्सपायर्स, एक्सपायर्स इन, और यहाँ पर मैं सिंपल लिख लेता हूँ एक्सपायर टाइम, ठीक है। लेट ये आई थिंक सेकंड्स की फॉर्म में जो है वो स्टोर होता है, तो मैं सिंपल क्या करूँगा, expire time is equals to, ये फॉर्मूला है दो दिन का, ठीक है, इस तरीके से करेंगे सिक्सटी मल्टीप्लाई सिक्सटी, तो ये मल्टीप्लाई हो गया ट्वेंटी फोर से आवर्स से, और इसके बाद ये कितने दिन तक, ये दो दिन तक, ठीक है। ये इस तरीके से मैंने फार्मूला बनाया है। और मुझे क्या करना है, सिंपल मैं इसको कॉन्स्ट कर देता हूँ, कॉन्स्ट, और यहाँ पर जो है मैं एक्सपायर टाइम को कॉपी कर लेता हूँ, एक्सपायर टाइम, और यहाँ पर मैं यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो ये इस तरीके से जो है वो काम करेगा। अब ये दो दिन बाद जो है हमारा टोकन एक्सपायर हो जाएगा, अगर कोई यूज़र जो है हमारी वेबसाइट के ऊपर नहीं आता, अगर उसने लॉगिन किया हुआ था वो फिर भी एक्सपायर हो जाएगा और उसको दोबारा से लॉगिन करना पड़ेगा। जैसे इतनी सी लॉजिक लिखनी थी यहाँ पर। तो अब जो है वो हमारा काम हो जाएगा। अब हमने login logout फंक्शनैलिटी देख ली। अब फाइनली हम लोग जो है वो क्या करने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसकी बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट थी। आप लोग बोल रहे थे कि इस वेबसाइट के अंदर जो है वो हम लोग पेमेंट गेटवे कौन सा लगाएंगे और लगाएंगे भी या नहीं। तो फाइनली हम लोग नेक्स्ट वीडियो के अंदर देखने वाले हैं कि हम लोग अपनी वेबसाइट के अंदर स्ट्राइप पेमेंट गेटवे का ऑप्शन किस तरीके से रख सकते हैं, कैसे इंटीग्रेट करेंगे उसको, नोड जेएस के ऊपर एपीआई बनाएंगे और react के अंदर उसको इंटीग्रेट करेंगे, और कोई भी यूज़र हमारी वेबसाइट के ऊपर आता है तो वो उसको वो जो है पेमेंट का भी ऑप्शन रखेंगे और वो पेमेंट कर सकेगा ऑनलाइन, ठीक है। तो ये वाला हम लोग जो है वो काम करेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तो बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है आगे आने वाली वीडियोस में, और इस वेबसाइट को हम लोग एक नेक्स्ट लेवल के ऊपर लेकर जाएंगे। तो आज इस वीडियो के लिए इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next video. Take care.